नमस्कार, NewsClick में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आप देख रहे हैं हमारा बहुत ही खास कार्यक्रम इतिहास के पन्ने मेरी नज़र से। वापसी शब्द से Sangh parivar को खास लगाव है। मई 2014 में नरेंद्र मोदी ने प्रधानमंत्री के तौर पर शपथ लिया। उसके कुछ ही महीने बाद संघ के कार्यकर्ताओं ने घर वापसी का आयोजन करना शुरू कर दिया। उत्तर प्रदेश के दादरी कस्बे में मोहम्मद अखलाक को बीफ खाने के शक पर उन्हें संघ के एक्टिविस्ट ने मार डाला। लिंचिंग के इस इंसिडेंट से घृणित होकर कई इंटेलेक्चुअल्स ने अपने सरकारी अवार्ड वापस कर दिए, तो उन्हें अवार्ड वापसी गैंग कहा गया। जब Ayodhya में राम मंदिर की बात उठाई गई थी तो इनिशियल डिमांड तो बस ताला खोलने की थी। फिर बाबरी मस्जिद के स्थान पर उसी साइट पर राम मंदिर बनाने के लिए एक डिमांड को वाइडन किया गया। बाबरी मस्जिद ध्वस्त कर दिया। फिर नारे लगाए गए थे, ये तो बस झांकी है, मथुरा काशी बाकी है। दिसंबर 2021 पिछले साल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने काशी विश्वनाथ टेम्पल कॉरिडोर का उद्घाटन किया। एक नया नारा लगाया गया, ये तो बस झांकी है, असली मंदिर बाकी है। जब काशी के Gyanvapi mosque के खिलाफ कोर्ट केसेस का सिलसिला शुरू हुआ तो ऐसा लगा कि उसी प्रोसेस की शुरुआत हो गई है, परंतु अब तो ऐसा लग रहा है Sangh parivar ने एक मंदिर वापसी आंदोलन व्यापक तरीके से शुरू कर दिया है। जहां देखो वहीं केसेस फाइल हो रहे हैं। ताजमहल, qutub minar, किसी को नहीं छोड़ा। इनमें से एक रिवाइव्ड डिस्प्यूट मध्य प्रदेश के धार शहर में भोजशाला का भी है। क्या है ये मुद्दा जो एक समय लगभग पीसफुली सेटल हो गया था, या यूं समझिए उस पर एक तरह की ट्रूस हो गई थी, वो क्या है मुद्दा? लेकिन सबसे पहले ये मुद्दा कई सालों बाद रातों रात कंट्रोवर्शियल कैसे हो गया? दरअसल 11 मई को मध्य प्रदेश हाईकोर्ट ने भोजशाला विवाद पर केंद्र सरकार, राज्य सरकार, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया समेत कई पक्षों को नोटिस जारी किया था।
भोजशाला परिसर स्थित एक मस्जिद से जुड़ी मौलाना कमालुद्दीन वेलफेयर सोसाइटी, उसको भी नोटिस जारी किया गया है। पिटिशनर्स ने संविधान के विभिन्न प्रावधानों के तहत आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की व्यवस्था को चैलेंज किया है। उन्होंने अदालत से हिंदुओं को साल भर पूजा करने का धार्मिक अधिकार देने का और साथ ही मुस्लिम समुदाय को जुम्मे की नमाज अदा करने की अनुमति वापस लेने को कहा है। पिटिशनर्स ने ये भी मांग की है कि वाग्देवी की प्रतिमा, जो अब लंदन के एक संग्रहालय में है, भारत वापस लाया जाए और हिंदुओं की धार्मिक भावनाओं के अनुसार भोजशाला परिसर में फिर से स्थापित किया जाए। याचिका हिंदू फ्रंट फॉर जस्टिस नाम के एक संगठन ने दायर की थी। उसने अपने आवेदन में 7 अप्रैल 2003 को आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के आदेश को चुनौती दी थी। इस संगठन के वकील एक फादर सन डुओ हरिशंकर और विष्णु जैन हैं, जो देश में मस्जिदों के स्थान पर मंदिरों के रेस्टोरेशन की मांग करने वाले लगभग हर मामले के काउंसलर्स हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार भोजशाला केस की अगली सुनवाई 27 जून को होने की संभावना है। आपके मन में दो सवाल ये सब सुन के उठे होंगे। पहला, वाग देवी किस प्राथमिक देवी का ऑल्टरनेट नाम या फिर मॉनिकर है और ये मूर्ति लंदन कैसे पहुंची? दूसरा सवाल, अप्रैल 2003 का आदेश क्या है और इसकी पृष्ठभूमि क्या थी? भोजशाला मुद्दे के तह तक जाने के पहले तो कुछ बुनियादी जानकारियां दी जानी चाहिए आप सबको। एक, कि ये मुद्दा मध्य प्रदेश का Ayodhya विवाद जैसा ही है और इसे पूरी तरह से अंग्रेजों ने मैन्युफैक्चर किया है, लोकल कोलैबोरेटर्स के साथ ऑफ कोर्स। दूसरी बात, भोजशाला के बारे में ट्वेंटियथ सेंचुरी के मध्य तक कोई लेजेंड मौजूद नहीं थी, लेकिन फिर जैसे कि हम सभी जानते हैं, हमारे कॉलोनियल रूलर्स ने कदम रखा और भारतीय इतिहास को एक ट्विस्ट दे दिया गया। पिछले दो दशकों में जब भी बसंत पंचमी शुक्रवार को पड़ती है, सांप्रदायिक तनाव नियमित रूप से होता है। यह शहर अन्यथा शांतिपूर्ण रहता है।
आखिरी बार 2016 में ये कोइंसिडेंस हुआ था। स्थानीय प्रशासन ने आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के आदेशों का उल्लंघन किया था। एएसआई ने निर्देश दिया था कि मुसलमान दोपहर को एक बजे से लेकर तीन बजे के बीच नमाज अदा कर सकते हैं और हिंदू सुबह 10 से 12 और फिर दोपहर में तीन बजे के बाद पूजा कर सकते हैं। लेकिन दोपहर एक बजे सिर्फ 10 मिनट के लिए, और वो भी केवल 25 मुस्लिम मर्दों को गुप्त रूप से ले जाया गया था। उनकी नमाज के तुरंत बाद हिंदुओं को पुनः अंदर जाने दिया गया था। शांतिपूर्ण ढंग से पूजा और नमाज पारित होने से प्रशासन खुश हुआ था। धर्म जागरण मंच ने कहा कि उन्होंने नमाज के समय के दौरान प्रार्थना करके इतिहास रच दिया। मुसलमानों के पास नमाज अदा करने के लिए जीत का दावा करने के अलावा कोई विकल्प नहीं था। भले ही ये कुछ ही लोगों को लिमिटेड एक्सेस मिला था और वो भी बहुत ही कम समय के लिए। वे न्यूमेरिकली डोमिनेंट जो नहीं थे। 2016 के पहले जब बसंत पंचमी शुक्रवार को पड़ा था, 2013 और 2003 में इतनी शांति से दिन संपन्न नहीं हुआ था। हिंसा हुई थी जब हिंदू एक्टिविस्ट ने नमाज अदा करने नहीं दिया था। एएसआई के अधीन इस इमारत को भोजशाला कहना उचित नहीं है, परंतु मेजॉरिटेरियन प्रेशर के चलते सबके जुबां पे ये चढ़ गया है। बहुत कम इसे कमालुद्दीन मस्जिद कहते हैं। 1822 में जॉन मालकम और 1844 में विलियम किंकैड कमालुद्दीन मस्जिद का उल्लेख करने वाले पहले ब्रिटिश इतिहासकार थे। इससे ये पता चलता है कि यदि भोजशाला के बारे में कोई एक्टिव लोककथा होती तो इसका जिक्र उन इतिहासकारों द्वारा जरूर किया गया होता, मतलब नहीं था। इसका भोजशाला कहने का प्रचलन 1903 में शुरू हुआ। शिक्षा अधीक्षक के के लेले, जो आर्कियोलॉजिकल ऑफिस के भी हेड थे, उन्होंने भोजशाला नाम से कहकर पहली बार एक पेपर लिखा। इस स्थल को 11वीं शताब्दी के राजा भोज से इस प्रकार जोड़ा गया था। बाद में 1908 में इंपीरियल गैजेटियर ने इस गलती को करेक्ट किया और रेफरेंसेस हटा दिए गए।
लेकिन इसके बावजूद धार प्रिंसली स्टेट ने 1909 में इसे प्रोटेक्टेड मॉन्यूमेंट घोषित किया और नमाज पर रोक लगा दी। 1934 में प्रिंसली स्टेट ने बाहर एक बोर्ड लगा दिया जिसमें इसे भोजशाला कहा गया। 1935 में नमाज फिर से शुरू हुई और 1944 में पहला उर्स मनाया गया। 1952 में आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने परिसर को अपने कब्जे में ले लिया और फिर से नमाज पर प्रतिबंध लगा दिया गया। 1998 में मुसलमानों को शुक्रवार और हिंदुओं को बसंत पंचमी पर प्रार्थना करने की अनुमति दी गई। 2003 में एक मॉडिफाइड आदेश में हिंदुओं को हर मंगलवार को वहां प्रार्थना करने की अनुमति दी गई थी, जिसे दिल्ली उच्च न्यायालय में चुनौती दी गई थी, लेकिन याचिका खारिज कर दी गई थी। उसके बाद की घटनाओं का जिक्र मैं ऑलरेडी कर चुका हूं। कमालुद्दीन मस्जिद, जिसे अब भोजशाला कहा जाता है, अगर उसकी कहानी इतनी सरल थी तो शरारत कैसे हुई? कब से ये शुरू हुई? ये 1893 में शुरू हुआ, जब आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के लिए काम करने जर्मन एक इंडोलॉजिस्ट एलॉयज एंटन फ्यूरर ने मध्य भारत में यात्रा की। उन्होंने मस्जिद परिसर को रिकॉर्ड किया और भोज स्कूल शब्द का इस्तेमाल किया। उन्होंने मस्जिद के कुछ स्तंभों पर ग्रामेटिकल सूत्राज के बारे में लिखा और दावा किया कि वे शायद एक एजुकेशनल इमारत के हिस्से थे। लेकिन फ्यूरर अपने भोज के स्कूल थियरी के समर्थन में कुछ भी एविडेंस नहीं जुटा पाए। यहां तक कि उन्हें आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया में उनके पद से बर्खास्त भी कर दिया गया। फिर भी पीएन ओक जैसे Hindutva लेखकों ने फ्यूरर के थ्योरीज को लगातार इस्तेमाल किया और इस मिथ को इतिहास के तौर पर पेश करते रहे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 2003 में जब वे गुजरात के मुख्यमंत्री थे, मध्य प्रदेश में अपने पार्टी के लिए प्रचार करने आए थे। उन्होंने तथाकथित भोजशाला मंदिर में पूजा करके अपनी कैंपेन को शुरू किया था।
हालांकि फ्यूरर और लेले ने अलग-अलग समय पर काम किया था, वे दोनों एक दूसरे से मिले थे और साथ ही राजा भोज का पाठशाला थ्योरी को प्रचलित करने की कोशिश की थी और उसको भोजशाला बना दिया गया था। फ्यूरर और लेले दोनों ने हालांकि मस्जिद के प्रीमाइसेस के अंदर या वे जिसे भोज का स्कूल कहते थे, कोई सरस्वती मंदिर का उल्लेख नहीं किया। इसका रेफरेंस 1901 के एक संस्कृत टेक्स्ट में आया था, जिसमें दावा किया गया था कि राजा भोज ने कई सारे सरस्वती मंदिरों का दौरा किया था। उसी दौरान शहर के एक महल के खंडर में सरस्वती देवी की मूर्ति मिली थी, लेकिन ये मस्जिद के पास नहीं मिली थी, उसके प्रीमाइसेस में नहीं थी। ये मूर्ति वर्तमान में लंदन के संग्रहालय में है। ये अलग-अलग कहानियां जोड़ी गईं और एक प्राचीन मंदिर पर एक मस्जिद के निर्माण का मिथक विकसित किया गया, जो कि राजा भोज द्वारा निर्मित एक पाठशाला भी था। ये कहानी जो पूरी तरह से काल्पनिक है, अब अदालतों में पेश किया जाएगा। एक बार फिर से संघ परिवार को अल्पसंख्यकों पर हमला करने का मौका मिलेगा। वे खुले तौर पर गलत इतिहास का मार्केटिंग और पब्लिसिटी भी करेंगे। आखिर ये मंदिर वापसी प्रोग्राम का हिस्सा जो है ना। नमस्कार।